हेलो नमस्कार दोस्तों, तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, क्या आप अकेले रहते हो जॉब के पर्पज़ से या फिर स्टडी के पर्पज़ से, या ढूंढ रहे हो एक अच्छा ऑल्टरनेट गैस स्टोव का? तो दोस्तों आप एक बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं इंडिया में मिलने वाले पांच बेस्ट इंडक्शन कुकटॉप के बारे में, जो कि काफ़ी अच्छा और एफिशिएंट कुकिंग का मेथड है। तो दोस्तों अगर आप एक अच्छा सा इंडक्शन कुकटॉप खरीदने की सोच रहे हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे हमारी बहुत ज़्यादा हेल्प होगी और आपको भी इसी तरह की किचन रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेंगी। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि इंडक्शन कुकटॉप पे कौन-कौन से बर्तन काम करते हैं और कौन-कौन से नहीं करते। तो दोस्तों इंडक्शन पे flat bottom, iron, cast iron, magnetic stainless steel और एनामल्ड कास्ट आयरन के बर्तन काम कर जाते हैं और स्टेनलेस स्टील के भी काम कर जाते हैं। लेकिन दोस्तों अगर बात करें कर्व्ड, अनइवन, राउंडेड बॉटम वाले बर्तनों की, जो कि बने होते हैं सेरेमिक, ग्लास, कॉपर, ब्रॉन्ज और एल्यूमिनियम के, तो वो इस पे काम नहीं करते। तो ये बात आप ध्यान रखना इंडक्शन खरीदने से पहले। अब चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं top five best induction cooktop in India. दोस्तों नंबर पाँच पे है पिजन का Acer plus induction cooktop. इसके अंदर आपको 1800 वाट की पावर मिल जाती है। दोस्तों अगर बात करें पावर की तो आपको 1600 वाट से कम का इंडक्शन नहीं लेना चाहिए, क्योंकि वो उतना ज़्यादा एफिशिएंट नहीं होता। इसके अंदर आपको फेदर टच कंट्रोल्स मिल जाते हैं, नॉर्मल बटन्स नहीं मिलते, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और इसमें आपको एट ऑटो कुक मेन्यू मिल जाते हैं, यानी कि आपको कोई भी रेसिपी बनानी है और वो ऑटो कुक मेन्यू में है तो आप एक बार प्रेस करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली उसके हिसाब से सेटअप हो जाएगा। इसमें आपको एलईडी डिस्प्ले मिलती है और इसमें मिलता है टाइमर फंक्शन। ये बना हुआ है रस्ट प्रूफ एबीएस मटेरियल से और इस पे आपको मिलती है एक साल की कंप्लीट वारंटी। अब अगर बात करें इसके प्राइस की तो दोस्तों इसका जो प्राइस है वो है अराउंड एक हज़ार नौ सौ रुपये के आसपास। और ये जो प्राइस मैं आपको बता रहा हूँ ये वीडियो बनाते समय के प्राइस है। हो सकता है कि जब आप वीडियो देख रहे हो तो इनकी जो प्राइस है वो कम या ज़्यादा हो गई हो, या फिर इन पे कोई सेल या ऑफर चल गया हो। तो इसीलिए दोस्तों जितने भी इंडक्शन आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ सभी के लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ पे जाके आप इनकी करंट प्राइसेस को चेक कर सकते हैं। दोस्तों नंबर चार पे है अमेजॉन बेसिक्स का इंडक्शन कुकटॉप। इसमें आपको 1900 वाट की पावर मिल जाती है और इसका जो टॉप सरफेस है वो बना हुआ है माइक्रो क्रिस्टल ग्लास से। इसमें आपको एट स्टेज पावर सेटिंग मिल जाती है, यानी कि दोस्तों जैसा कि ये 1900 वाट का इंडक्शन है तो ये फुल पावर पे नहीं चलेगा, आप इसको 1900 वाट से कम पे भी चला सकते हैं। ये इसी में नहीं, ये फीचर आपको सब इंडक्शन में मिल जाता है। इसमें आपको पुश बटन कंट्रोल्स मिल जाते हैं, टच कंट्रोल्स नहीं मिलते। इसमें आपको छः ऑटो कुक मेन्यू मिलते हैं और दोस्तों इसमें आपको मिलती है एलईडी डिस्प्ले। इसमें आपको टाइमर फंक्शन मिलता है जो कि आप मैक्सिमम तीन घंटे तक का सेट कर सकते हैं। इस पे आपको मिलती है एक साल की कंप्लीट वारंटी। और अगर बात करें इसके प्राइस की तो इसका जो प्राइस है वो है अराउंड दो हज़ार रुपये के आसपास।
दोस्तों नंबर तीन पे है बजाज का मैग्निफिक Induction Cooktop. इसमें आपको 2000 वाट की पावर मिल जाती है और इस पे आपको टॉप में मिलती है 4 mm पॉलिश्ड ग्लास सरफेस और दोस्तों इसमें आपको मिलते हैं फेदर टच कंट्रोल्स। इसमें आपको सेवन ऑटो कुक मेन्यू मिल जाते हैं और मिलती है एक एलईडी डिस्प्ले। दोस्तों इसमें आपको टाइमर फ़ंक्शन भी मिल जाता है और इस पे आपको मिलती है एक साल की कंप्लीट वारंटी। अब अगर बात करें इसके प्राइस की तो इसका जो प्राइस है वो है अराउंड तीन हज़ार चार सौ रुपये के आसपास। दोस्तों नंबर दो पे है प्रेस्टीज का Induction Cooktop. इसमें आपको 2200 वाट की पावर मिल जाती है और दोस्तों इसमें आपको मिलते हैं फेदर टच कंट्रोल्स। इसमें आपको सेवन ऑटो कुक मेन्यू मिल जाते हैं और आता है एक एलईडी डिस्प्ले। इसमें आपको टाइमर फ़ंक्शन मिल जाता है, कीप वार्म फ़ंक्शन मिल जाता है, जिसमें दोस्तों क्या होता है, जैसे आपका खाना जो है वो कुक हो गया है तो उसके बाद वो खाने को गर्म रखता है। इसमें आपको ऑटोमेटिक वोल्टेज रेगुलेटर मिलता है, जिससे अगर आपके घर पे बिजली की फ्लक्चुएशंस होती हैं तो उसको दोस्तों ये रेगुलेट कर लेता है, जिससे ये इंडक्शन खराब नहीं होगा। इसमें आपको ऑटोमेटिक विसल काउंटर मिलता है, जिससे दोस्तों क्या होता है, अगर आप इस पर प्रेशर कुकर यूज़ करते हैं तो आप इस इंडक्शन में सेट कर सकते हैं कि कितनी सीटी के बाद ये इंडक्शन ऑफ हो जाए। जैसे आपने सेट किया कि तीन सीटी के बाद ये इंडक्शन ऑफ हो जाए, तो दोस्तों तीन सीटी के बाद ये बंद हो जाएगा और उसके बाद ये इंडक्शन आपके प्रेशर कुकर में जो खाना है उसको गर्म रखेगा, जो कि काफ़ी यूनिक और अच्छा फीचर है। इस पे आपको एक साल की वारंटी मिलती है और अगर बात करें इसके प्राइस की तो इसका जो प्राइस है वो है अराउंड चार हज़ार रुपये के आसपास। दोस्तों नंबर एक पे है फिलिप्स का वीवा कलेक्शन Induction Cooktop. इसमें आपको 2100 वाट की पावर मिल जाती है और दोस्तों ये आता है प्रीमियम फुल ग्लास पैनल के साथ। दोस्तों इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम है और इसके जो फीचर्स है वो भी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लेवल के हैं। इसमें आपको सेंसर टच कीज़ मिल जाती हैं और इसमें आपको 10 इंडियन ऑटो कुक मेन्यू देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसमें आपको एलईडी डिस्प्ले मिलती है और दोस्तों इसमें आपको मिलता है टाइमर फ़ंक्शन, जो कि आप मैक्सिमम तीन घंटे तक का सेट कर सकते हैं। इस पर आपको एक साल की वारंटी मिलती है और अब अगर बात करें इसके प्राइस की तो इसका जो प्राइस है वो है अराउंड चार हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास। और दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो में जितने भी इंडक्शन मैंने आपको दिखाए हैं सभी के लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और इसी तरह की किचन रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।